सीरे शक्ति एस्तित के एसास की में हर्मन और सौम्या की जिन्दगी में खुशियां फिर से वापस आ गई हैं और अब हर्मन सुर्भी को डिवोस दे देता है सीरे शक्ति एस्तित के एसास की में हर्मन और सौम्या के बीच में लब ड्रामा देखने को मिलने वाला है तॉम्या हर्मन के घर में आ गई है और प्रीटों ने उसे बहु के रुपे स्विकार कर लिया है कि बाद हर्मन और सॉम्या की लाइफ एक बार फिर से ट्रैक पर चलने लगेगी प्रीटों सॉम्या को एकसेप करने के साथ साथ उसे घर की चाबियां भी दे देती हैं अरगन की पूरे जिम्मेदारी उसे सौंग देती है हर्मन ये सब देखकर बहुत खुश है कि सौम्या को उसका हग मिल रहा है वो हग जिसकी वो हमेशा हगदार थी जो हर्मन की पत्दी को मिलना चाहिए था हर्मन सौम्या की लाइफ में सब कुश ठीक होता देखकर सौर्वी भी हर्मन को डिवोस पेपर भेज देती है सौर्वी ने डिसाइड किया है कि वो अब हर्मन की लाइफ से निकल जाएंगी वो हर्मन और सौम्या को हमेशा के लिए एक कर देंगी और उन दोनों की जिन्दिगी से हमेशा के लिए चली जाएंगी सौम्या ये देखकर अपसिट हो जाती है लेकिन हर्मन उसे समझाता है कि ये सुर्वी के लिए बहुत अच्छा है सौम्या और हर्मन की लाइफ में एक बार फिर से सब पुछ अच्छा हो रहा है लेकिन अब जल्दी पृतो अपना असली चेहरा उन्हें दिखा देगी जी हाँ ये सब पृतो का नाटक है और जल्दी वो हर्मन सौम्या के लाइफ में बहुत बड़ा तुफान लाएगी अब वो तुफान क्या होगा ये जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस की पूरे जिम्मेदारी उसे सौम देती है हर्मन ये सब देखकर बहुत खुश है कि सौम्या को उसका हग मिल रहा है वो हग जिसकी वो हमेशा हगदार थी जो हर्मन की पत्दी को मिलना चाहिए था हर्मन सौम्या की लाइफ में सब कुछ ठीक होता देखकर सौर्मन भी हर्मन को डिवोस पेपर भेज देती है सौर्मन ने डिसाइड किया है कि वो अब हर्मन की लाइफ से निकल जाएंगी वो हर्मन और सौम्या को हमेशा के लिए एक कर देंगी और उन दोनों की जिंदगी से हमेशा के लिए चली जाएंगी सॉम्या ये देखकर अपसिट हो जाती है लेकिन हर्मन उसे समझाता है कि ये सुर्वी के लिए बहुत अच्छा है सॉम्या और हर्मन की लाइफ में एक बार फिर से सपुछ अच्छा हो रहा है लेकिन अब जल्दी प्रीतो अपना असली चेहरा उन्हें दिखा देगी जिया ये सब प्रीतो का नाटक है और जल्दी वो हर्मन सॉम्या की लाइफ में बहुत बड़ा तुफान लाएगी अब वो तुफान क्या होगा ये जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस